नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NR STUDY में। हमें आपके समय की कीमत का अंदाजा है, हम आपके भावनाओं की कद्र करते हैं। मैं बात करता हूं, कल शिक्षा मंत्री जी ने जो कुछ भी रीट और सेकंड ग्रेड के बारे में कहा, उन्होंने ईटीवी भारत को इंटरव्यू के दौरान जो कुछ भी कहा, पेपर नोट्स के जरिए, स्क्रीनशॉट के जरिए मैंने आप लोगों को बताया। लेकिन इस पर भी आ, कुछ लोगों का कहना है कि वो फेक न्यूज़ थी। इस पर मैं ये आ, बता देता हूं कि हमारे द्वारा कभी भी आपको फेक न्यूज़ या अफवाह की न्यूज़ आपको बताई नहीं जाएगी। हमारा उद्देश्य ये कदाचित नहीं है कि आपको भ्रमित करें। हमें आपकी समय, आपके वक्त की पूरी कद्र है। तो चलिए बात करते हैं जो मैंने कल न्यूज़ दी थी, आज उसी की पुष्टि ये अखबार करता है। ये अखबार की न्यूज़ आपकी स्क्रीन पर। क्या कहा शिक्षा मंत्री जी ने, वो देखिए। रीट की परीक्षा, रीट की परीक्षा सितंबर में आगे भी जारी रहेगी ऑनलाइन पढ़ाई। इन्होंने दोनों बातें, एक तो रीट को शामिल करते हुए और इसके एक जो स्कूल की है वो बातें, वो दोनों शामिल करके बात कही। परीक्षाओं की तैयारियां स्कूल जुलाई से होंगे शुरू। क्या कहा इन्होंने, देखिए, कोरोना वायरस की वजह से चल रहे लॉकडाउन के दौरान शिक्षा महकमा सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ। ना स्कूलों में बच्चों की परीक्षा हो पाई और ना ही अब तक आगे की पढ़ाई का कुछ तय हुआ है। शिक्षा विभाग के अधिकारी और मंत्री लगातार इस कवायद में जुटे हैं कि किस तरह से इस व्यवस्था को फिर से पटरी पर लाया जाए। इस संबंध में शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने शिक्षा विभाग के आगे की योजना की विस्तार से जानकारी दी। शिक्षा मंत्री डोटासरा ने बताया कि विभाग की सबसे पहली प्राथमिकता बोर्ड की परीक्षाओं को आयोजित करवाना है। उन्होंने कहा कि हमने माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अधिकारियों को निर्देशित कर दिया है और परीक्षाओं की तैयारियां भी शुरू कर दी है। हमारा प्रयास ये है कि जल्द से जल्द परीक्षा हो और इसके लिए 10 दिन पहले सूचित कर दिया जाएगा। शिक्षा मंत्री ने कहा कि अभी तक ये कहा कि जुलाई से सत्र शुरू होगा, ये बात भी इन्होंने की है और जुलाई से सत्र शुरू होगा, इसमें इन्होंने क्या कहा कि शिक्षा मंत्री ने कहा अभी तक की तैयारी के अनुसार स्कूलों का नया सत्र 1 जुलाई से ही शुरू होगा। अब ये तैयारी की जा रही है कि किस तरह से बच्चों की कक्षाएं लगाई जा सके। इसके लिए यदि सोशल डिस्टेंसिंग की जरूरत पड़ेगी तो बंद पड़े स्कूलों को फिर से काम में लिया जा सकता है। बंद पड़े स्कूलें जो मर्ज कर दी गई थी पहले, उन स्कूलों को फिर से खोला जा सकता है। इसके साथ ही स्कूलों में सैनिटाइजर और मास्क की व्यवस्था भी की जाएगी।
अभी तक सत्र आगे बढ़ाने की कोई योजना नहीं है। उन्होंने कहा कि प्रदेश के बेरोजगार लंबे समय से रीट की परीक्षा करवाने की मांग कर रहे हैं, लोगों को रोजगार मिल सके। उन्होंने बताया कि इसके बाद शिक्षा विभाग में शिक्षकों की कमी पूरी हो सके। और डोटासरा ने कहा कि रीट को लेकर अधिकारियों के साथ बैठक भी हो चुकी है। यही प्रयास रहेगा कि सितंबर के पहले सप्ताह में रीट की परीक्षा आयोजित हो। उन्होंने बताया कि सेकंड ग्रेड की शिक्षक भर्ती परीक्षा भी जल्द आयोजित होगी। शिक्षा मंत्री ने कहा कि जो ऑनलाइन पढ़ाई के लिए स्माइल प्रोजेक्ट शुरू किया गया है वो भी आगे जारी रहेगा। दोस्तों, तो ये बात थी कि आज खबर क्या चली वो, और इसमें इस पेपर कटिंग में वो है नहीं कि उन्होंने वो कल जो ईटीवी भारत में उन्होंने कहा था सेकंड ग्रेड को लेकर भी कहा कि उसकी भी विज्ञप्ति जल्द जारी कर दी जाएगी। आ, मैंने जब ये पोस्ट डाली तो काफ़ी जनों को, काफ़ी लोगों का कहना है कि हमारी कोचिंग्स जो है वो भी पूरी नहीं हुई। ये कोचिंग वालों से निवेदन किया है कि हमारी कोचिंग जल्द से जल्द पूरी करवा दो, लेकिन वो ऐसे माहौल में कोचिंग वाले भी कैसे करवा पाएंगे, क्योंकि जब तक लॉकडाउन नहीं खुलता तब तक कोचिंग भी पूरी नहीं हो सकती। और रही बात जो पहले FIRST GRADE की बात चल रही थी कि FIRST GRADE आनी है, रीट और FIRST GRADE, जब ये अपरिंग वालों का जब मुद्दा उठा था तब उन्होंने कहा कि हम सितंबर में FIRST GRADE एग्जाम करवा देंगे। साहब के इस पर चुप्पी है, इस पर उन्होंने कल कुछ नहीं कहा। तो देखिए इस पर क्या हो सकता है। आप लोगों की राय जो भी हो या सजेशन हो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और सब्सक्राइब करें। आप लोगों से मैं फिर से कहना चाहता हूं कि हमारे द्वारा कभी भी अफवाह वो फेक न्यूज़ कभी भी प्रसारित नहीं की जाएगी। दूसरी बात, इस चैनल पर हम लोग वो सारे कंटेंट जल्द से जल्द अवेलेबल करवाएंगे जो आपके लिए अति महत्वपूर्ण साबित होगा, खासतौर से नेट ज्योग्राफी से संबंधित और रीट का मैटर बहुत जल्द आपकी इस यूट्यूब चैनल पर पूरा मिलेगा। नमस्कार दोस्तों, इजाज़त दीजिए, आज के लिए बस इतना ही।